Welcome to my kitchen, mom's kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं उबले हुए आलू से पूरे परिवार के लिए स्नैक्स। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ हमने चार उबले हुए आलू लिए हैं। अब अब हम सबसे पहले इसको मैश कर लेंगे। हम यहाँ फोक की मदद से आलू को मैश कर रहे हैं। आप चाहें तो मैं आलू मैशर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह हम सारे आलू को मैश कर लेंगे। यहाँ हमने सारे आलू को मैश कर लिया है और अब इसमें हम डालेंगे चार चम्मच मैदा या दो चम्मच कॉर्नफ्लोर और दो चम्मच मैदा। तो चलिए इसको आलू में डालते हैं और इसको मिक्स करते हैं। मिक्स करते हैं इसको। ये हमने मैदे को इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है आलू में। अब हम इसमें डालेंगे swadanusar namak। अब इसको भी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये हमने नमक इसमें मिक्स कर लिया है। तो चलिए अब हम इसमें लगाते हैं तड़का। तो यहाँ हमने एक पैन ले लिया है, तड़का वाला पैन लिया है। आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं, आप कढ़ाई में भी ये बना सकते हैं इसका तड़का। तो यहाँ पे हम लेंगे एक छोटा चम्मच तेल, सरसों का तेल लेंगे एक छोटा चम्मच। और इसमें डालें और इसमें डालेंगे सबसे पहले एक चम्मच लहसुन का पेस्ट और आंच को रखेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे। ये हमारा लहसुन हल्का सा भुन चुका है, इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल, हल्दी, एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच kali mirch, एक चम्मच jeera powder और सबको मिक्स कर लेंगे। और इस मसालों को हम इस आलू के मिश्रण में डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि हमारे जो आलू का स्नैक्स है वो स्पाइसी बने और अच्छा बने। और ये हमारा डो रेडी हो गया है। अगर आपका ये डो अच्छे से इस तरह की कंसिस्टेंसी नहीं होती है तो आप इसमें मैदा और बढ़ा भी सकते हैं ताकि ये अच्छे से ये हो जाए, ताकि इसकी लोई बन जाए इस तरह से। अब हम एक दूसरा बॉल लेंगे और इसमें हम इसका बैटर तैयार करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक katori besan और इसी के साथ इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी और इसमें डालेंगे एक katori ये एक व एक katori डाल दिए पानी इसमें, आधा katori और डालेंगे इसमें और ये आधा katori और पानी इसमें डालेंगे। इसका हमें पतला घोल बनाना है। अब हम इसकी पतला घोल बना लेंगे।
और इसी के साथ इसमें डालेंगे swadanusar namak और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमारा बैटर ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। अगर आपका बैटर ज़्यादा पतला हो रहा है तो इसमें बेसन और ऐड कर लें। हमें इस तरह की कंसिस्टेंसी की ज़रूरत पड़ेगी ताकि इसमें हम आलू की टिक्की को अच्छे से डिप कर सकें। तो ऐसा बैटर आपको तैयार करना है। तो चलिए अब हम इसकी आलू की टिक्की बनाते हैं और बैटर में डिप करेंगे। तो चलिए अब हम आलू की टिक्की बनाते हैं। ये हम छोटी सी आलू का बॉल ले लिए हैं। इसको यूँ करके गोल करके इसको चपटा कर लेंगे और इसे हम टिक्की का शेप दे देंगे। चलिए एक और बनाते हैं। ये देखिए आलू को हम अच्छे से ले रहे हैं और इसकी इस तरह से टिक्की बना रहे हैं और इसकी इसी तरह करके हम सारे आलू की टिक्की को तैयार कर लेंगे। अगर आपको इस तरह से टिक्की बनाने में परेशानी हो रही हो तो आप इसमें हल्का सा मैदा लगा करके भी इसकी टिक्की तैयार कर सकते हैं। इस तरह से। तो इस तरह से हमने सारे टिक्की तैयार कर लिए हैं और अब हम इनको बैटर में डीप करें, करेंगे और इसको कढ़ाई में फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई ले लिया है और इसमें हमने तेल गरम कर लिया है और इसमें अब हम आलू की टिक्की को डालेंगे। तो ये देखिए, इन टिक्की को हम बैटर में डिप करेंगे और इसे हम तेल में डाल देंगे। हमारा तेल गरम है, इसे हम मीडियम फ्लेम पे रखेंगे। एक बार में हम चार से पाँच टिक्की को फ्राई करेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। ज़्यादा तेज़ आंच पे हमें इसे फ्राई नहीं करना है ताकि ये अंदर से अच्छे से पक जाए, इसलिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। और इसे हमें दोनों तरफ से उलट पुलट के सेंक लेना है मीडियम फ्लेम पे। और ये हमारे आलू के टिक्की अच्छे से सिक चुके हैं और अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक एक करके सारे टिक्की को निकाल लेंगे। ये देखिए, सारे टिक्की को इसी तरह से हम निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सारे टिक्की को फ्राई कर लेंगे और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे अच्छे से फ्राई कर लेना है।
तो ये हमारे सारे आलू के चॉप रेडी हैं। तो अब हम इनकी प्लेटिंग करेंगे। तो गाइज़ ये हमारा सुपर टेस्टी आलू का चॉप बन कर के तैयार हो गया है। इसे हम लाल चटनी, हरी चटनी या फिर मीठी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। यह बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं next video. Thank you for watching. Bye bye.